दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हाइप क्लासेस में। मैं हूं शिवाजी। आज हम एक ऐसे ज्वलंत मुद्दे पर बात करेंगे जिसका समसामयिक रूप से बहुत विशेष महत्व है। जी हाँ दोस्तों, हम बात करेंगे आज hacking के बारे में। सभी लोग Facebook, twitter और instagram इन सोशल साइट्स पे अपना अकाउंट जरूर रखे होंगे और कई बार आप ये देखते होंगे कि Facebook पर यह मैसेज आता है आपके मित्र के द्वारा कि मेरा Facebook ACCOUNT HACKED हो गया है, इसीलिए अगर आप, अगर कोई आपसे मेरे अकाउंट से पैसा मांगे तो उसे पैसा मत दीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, ये hacking एक बहुत बड़ी समस्या है और ख़ासकर जो सोशल साइट्स होते हैं उसको हैक करके उसका मिसयूज किया जाता है और कई बार पैसे मांगे जाते हैं, किसी को धमकी भेज दी जाती है और बाद में परिणाम यह होता है कि वो सारा जो मामला है वह आपके मत्थे पर आ जाता है। तो ऐसी स्थिति में आप क्या करें, आइए हम समझाते हैं आपको कि क्या है hacking और आप क्या कर सकते हैं उससे बचने के लिए। अगर, अगर आपका अकाउंट हैक हो गया है तो आपके पास क्या उपाय हैं। देखिए, आज हमारा विषय ही है सोशल साइट्स hacking और ये क्वेश्चन मार्क है, क्या करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला है कि सोशल साइट्स क्या है। आप जानते हैं जो आप रोज यूज करते हैं, Facebook, twitter, instagram, ये सब जो है वह सोशल साइट्स है और ज़्यादा जो hacking के मामले आते हैं वह इसी पर आते हैं, Facebook, twitter और instagram पर आते हैं। इसीलिए इसी के इर्द गिर्द हमारी बातचीत रहेगी आज और हम आपको समझाने का प्रयास करेंगे कि इस hacking से आप कैसे बच सकते हैं और hacking हो गया तो आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहले आप यह समझिए कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपका Facebook ACCOUNT HACKED हो गया है। तो आपको समझने के दो तरीके हैं। एक कि जब आपका Facebook अकाउंट आपके पासवर्ड से ना खुले, आप बार-बार पासवर्ड डाल रहे हैं और अकाउंट नहीं खुल रहा है, तो आपको तुरंत समझ में आ जाना चाहिए कि आपका जो Facebook अकाउंट है वो हैक हो चुका है। दूसरी तरह, दूसरा भी एक तरीका है समझने का, यदि आपके अकाउंट से, आपके Facebook अकाउंट से या twitter अकाउंट से या instagram अकाउंट से किसी को मैसेज भेजे जा रहे हैं जो आपने नहीं भेजा है और यह शिकायत आपको मिल रही है कि आपका ये मैसेज आया, या आप देख भी पा रहे हैं कि मेरे अकाउंट से यह मैसेज भेजा गया है, तो जब आपने नहीं भेजा तो किसने भेजा, इसका मतलब है कि आपका अकाउंट हैक हो चुका है। तो ये दो विधि है जिससे आप तुरंत समझ जाएंगे कि आपका account, Facebook account, Twitter account या instagram हैक हो चुका है। अब अगर हैक हो गया तो आप तुरंत क्या करेंगे, सबसे पहला जो आपके पास उपाय है वो क्या करेंगे, तो वह उपाय है पुलिस एफआईआर करें। जी हाँ, इसको हल्के में ना लें। यदि आप यह सोच रहे हैं कि अकाउंट हैक हो गया तो मैं उसे छोड़ के दूसरा Facebook अकाउंट बना लूंगा, तो आप बना लीजिए, लेकिन जो अकाउंट आपका हैक हो चुका है उसके लिए त्वरित कार्रवाई करते हुए आप पुलिस एफआईआर करिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो फिर उस अकाउंट से जो भी गलत काम होंगे उसका जो खामियाजा है आपको भुगतना पड़ेगा और आप पर ही आरोप लगेंगे। तो पुलिस एफआईआर करे। पुलिस एफआईआर का मतलब क्या है, आप थाना में जाकर भी कर सकते हैं, सब जगह अब साइबर सेल है, लेकिन ऑनलाइन आप क्या कर सकते हैं, ये देखिए, एक भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अंतर्गत national cyber crime reporting portal बनाया गया है। National cyber crime reporting portal बनाया गया है भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अंतर्गत। ऑनलाइन आप जाइए, मोबाइल में टाइप करिए गूगल में W W W dot cyber crime dot G O V dot in, इसको आप खोल लीजिए तुरंत। आप अगर एफआईआर नहीं करना चाहते, थाना नहीं जाना चाहते, तो आप सबसे पहले क्या कीजिए, इस वेबसाइट को खोल लीजिए और इस वेबसाइट पर खोलने, इसको खोलने के बाद तुरंत आपको सामने ही दिखेगा कि आप ऑनलाइन कंप्लेन कर सकते हैं। वहां जाकर आप कंप्लेन रजिस्टर करिए और वहां पर जो सारी समस्याएं हैं आपकी वो पूछी जाएगी, सुनी जाएगी, उसको आप लिखकर रजिस्टर कर दीजिए शिकायत, इसके निवारण का काम शुरू हो जाएगा और आप सुरक्षित हो जाएंगे। एक तो ये उपाय है। दूसरा उपाय है कि आप जिस मीडिया साइट का यूज करते हैं, जैसे आपका Facebook ACCOUNT HACK हो गया या twitter हैक हो गया, जो भी साइट हैक हुआ है उसके हेल्प पेज पर जाइए, उसके हेल्प पेज पर जाकर आप शिकायत दर्ज करिए कि मेरा जो है Facebook ACCOUNT HACK हो चुका है। और उसके लिए मैंने एक उदाहरण लिखा है, वो जो भी सोशल साइट्स आप यूज करते हैं उसके हेल्प में जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। फिलहाल जैसे मैंने Facebook के लिए लिखा है कि अगर आप Facebook आपका हैक हो गया है तो आप क्या करेंगे, तो W W dot Facebook dot com slash help slash hacked, ये सब जब टाइप करेंगे आप गूगल में तो आपको जो पेज खुलेगा वहां पे आपके लिए हेल्प अवेलेबल होगा। आपसे पूछा जाएगा कि आपका क्या आपका अकाउंट हैक हो चुका है, क्या आपके मित्र का अकाउंट हैक हो चुका है, इस तरह से सवाल आपसे पूछे जाएंगे। उसको क्लिक करते जाइए, आगे बढ़ते जाइए और फिर आप अपनी शिकायत को वहां दर्ज कर दीजिए। ये दो काम आपको त्वरित करना चाहिए ताकि आप सुरक्षित हो जाए और आप पे कोई आपराधिक मामला दर्ज नहीं हो और आपके अकाउंट से कोई गलत काम अगर होता है तो वह आपके ऊपर ना आए। और दूसरी बात है कि जैसे ही आप इस पर शिकायत दर्ज करेंगे, ये संस्थान एक्शन में आएंगे और आपके अकाउंट को अपने हाथ में ले लेंगे ताकि उसका कोई मिसयूज नहीं हो सके। तो ये आप ध्यान रखेंगे क्या करें मैं। अब है कि आपका अकाउंट हैक हो ही नहीं, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यानी कि आप कैसे अपने अकाउंट को बचा सकते हैं। तो इसके लिए बहुत आसान है, बहुत आसान है अकाउंट को बचाना। सबसे जो महत्वपूर्ण है वो है कि आप अपना जो पासवर्ड है वो स्ट्रांग बनाएं, स्ट्रांग पासवर्ड बनाएं। जनरली क्या होता है कि डेट ऑफ बर्थ आप पासवर्ड बना देते हैं। डेट ऑफ बर्थ अगर कोई जान रहा है आपका या अनुमान भी लगा लगा रहा है तो आसानी से आपका जो सोशल साइट से वो हैक हो जाएगा। तो जो पासवर्ड बनाए वो स्ट्रांग बनाए, ऐसा बनाए जो जनरली लोग नहीं सोच सकते हैं, वैसा पासवर्ड बनाए। दूसरी बात है कि पासवर्ड को समय समय पर चेंज भी करें। ये दो बात का आप ध्यान रखें। दूसरे दूस, उसके बाद जो है, अब देखिए दूसरा उपाय जो आपके पास है टू एफ ए है। टू एफ ए का मतलब क्या है, तो two factor authentication, two factor authentication security, two facts two factor authentication security जब होगा, जैसे आप देखते हैं कोई बैंकिंग साइट आप यूज करते हैं तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन होता है। एक तो पासवर्ड मांगता है, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो आपसे ओटीपी मांगेगा। तो ये दो two two factor authentication security अगर आप रखेंगे तो आपका जो अकाउंट है वो क्या होगा, सुरक्षित हो जाएगा। तो टू एफ ए का भी पालन करें आप। उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण यह है कि अगर कहीं कोई दूसरा आपका जो सोशल साइट है वो खोल रहा है और टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन है तो वो आपसे ओटीपी मांगने का प्रयास जरूर करेगा। और जब ओटीपी मांगने का प्रयास करेगा तो डोंट शेयर ओटीपी, आप अपना ओटीपी किसी को शेयर ना करें। तो इन चीज़ों को ध्यान में रख के आप अपना जो Facebook अकाउंट है या कोई भी सोशल साइट्स अकाउंट है उसको आप सुरक्षित कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज जो मैंने आपको समझाया है वो सोशल साइट्स hacking क्या है और कैसे बच सकते हैं, अगर हो गया है तो आप शिकायत कहाँ कर सकते हैं, यह मैंने आपको समझाया है। निश्चित रूप से यह आपके लिए लाभकारी होगा। तो ऐसे वीडियो को अपने मित्रों के साथ साझा करें ताकि अधिक से अधिक लोग इसे समझ सके और जान सके। तो देखते रहिए हाइप क्लासेस, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।